हेलो फ्रेंड्स, मैं अंबिका और आपका स्वागत है मेरे चैनल Shyaambika's Diary USA में। आज मैं बनाने जा रही हूँ कड़ी। बहुत ही आसान रेसिपी है और बहुत ही डिफरेंट है। एक बार आप इसे ज़रूर बना के देखिए, आपको भी बहुत पसंद आएगी। तो चलिए अब इसकी रेसिपी देखते हैं। मैंने एक बाउल लिया है। अब मैं इस बाउल में बेसन डालूँगी एक कटोरी। देखिए, मैंने छोटी वाली कटोरी यूज़ की है। और अब मैं इसमें दो कप दही डालूँगी। दही थोड़ी खट्टी वाली यूज़ करें जिससे कि कड़ी चटपटी बनेगी। देखिए, अब इसको दोनों को डालने के बाद अब हम इसमें हल्दी डालेंगे। हल्दी मैं यहाँ पे हाफ़ टेबल स्पून डाल रही हूँ। थोड़ी सी हल्दी काफ़ी है इसमें। और अब मैं हाफ़ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। लाल मिर्च पाउडर आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जैसा आप स्पाइसी खाते हैं। अब मैं हाफ़ टेबल स्पून कोरिएंडर और क्यूमिन का पाउडर डाल रही हूँ और one tablespoon ginger garlic paste. अब इसे डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए, अच्छे से फेंटना है हमें इसे। इसे अच्छे से मिलाते रहिए जब तक कि ये आ, सारे लम्स चले ना जाएं इसमें। अब देखिए, मैं इसमें और थोड़ा कर्ड मिला रही हूँ क्योंकि मुझे लग रहा है कि कर्ड थोड़ा कम है। तो कर्ड मिलाने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें वाटर डालूँगी। वाटर मैं यहाँ पे टू कप यूज़ कर रही हूँ। आप देखिए, आपको जैसी पतली चाहिए तो आप ज़्यादा वाटर डाल सकते हैं। मुझे थोड़ी गाढ़ी पसंद है इसलिए मैं कम वाटर यूज़ कर रही हूँ। अब देखिए, अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसके अंदर ऑनियन डालेंगे। मैंने यहाँ वन मीडियम साइज़ ऑनियन लिया है और मैं उसमें से हाफ़ इसमें डाल रही हूँ। और फिर मैंने मिर्ची यहाँ पे थ्री टू फोर मिर्चीज़ काटी है जिसमें से मैं हाफ़ इसमें डाल रही हूँ। और थोड़ा सा कोरिएंडर।
अब ये सब डालने के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसे साइड में रख के हम एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई को हम प्री हीट करके उसमें थ्री टेबल स्पून ऑयल डालेंगे। मैं देखिए बड़े स्पून से डाल रही हूँ, इसलिए मैंने टू यूज़ किया है। ऑयल जब गर्म हो जाए तो हम इसमें मेथी दाने डालेंगे थोड़े से और फिर उसके बाद हम इसमें हाफ़ टेबल स्पून जीरा डालेंगे। देखिए, अब जीरा डालने के बाद हम इसमें थोड़ी सी काली मिर्च डालेंगे। मैंने यहाँ पाँच से छः काली मिर्च यूज़ की है। अब हम इसके अंदर होल मिर्च लाल वाली तोड़ के डाल देंगे और थोड़ा सा कड़ी पत्ता। अब ये बचे हुए ऑनियंस भी इसमें डाल दिए मैंने और इसे अच्छे से मिला लेंगे। देखिए, ऑनियन को थोड़ा अच्छा फ्राई करना है। अब ये बची हुई मिर्चियाँ भी डाल रही हूँ मैं इसमें डाल के और इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसे थोड़ा सा ब्राउन होने देंगे ऑनियन को। जो ऑनियन नहीं खाते हैं वो इसे स्किप कर सकते हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा हींग डालेंगे। हींग से कड़ी का स्वाद और भी अच्छा हो जाता है। अब इसमें थोड़ा सा हल्दी डालूँगी। वैसे भी मैं, हमने ऑलरेडी हल्दी डाल चुके हैं उसमें। अगर हम यहाँ स्किप करना चाहें तो हल्दी भी स्किप कर सकते हैं, पर यहाँ डालने से थोड़ा कलर अच्छा आता है, इसलिए मैं इसमें ज़रूर ऐड करती हूँ। अब देखिए ये बैटर इसमें हम डाल देंगे, ये मिक्स, इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसे अब लो फ्लेम पे हम इसे जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए तब तक इसे पकाते रहेंगे। देखिए आप इसमें दो तरीके से बना सकते हैं, या तो इसे पहले तड़का जैसे मैंने लगाया है वैसे कर सकते हैं, या इसको उबालने के बाद बाद में तड़का लगा सकते हैं। अब हम एक बाउल लेंगे और उसमें थोड़ा सा बेसन डालेंगे। ये बेसन अब हम पकोड़ा बनाने के लिए डाल रहे हैं। इसमें मैं थोड़ी सी हल्दी डाल रही हूँ और थोड़ी सी लाल मिर्च, गरम मसाला, थोड़ा सा कोरिएंडर पाउडर और थोड़ा सा बेकिंग सोडा और थोड़ी सी हींग। अब हींग डालने के बाद हम थोड़ा सा नमक डालेंगे इसमें। नमक स्वाद अनुसार डाल सकते हैं आप। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी करते हुए बैटर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
देखिए, आपको अगर लाइट पकोड़े चाहिए तो थोड़ा सा बैटर लूज़ होना चाहिए, और अगर आपको ऐसे थिक वाले टाइट वाले पकोड़े चाहिए तो बैटर अपना ज़्यादा पानी ना डालें, थोड़ा टाइट रखें उसको। मुझे थोड़े सॉफ्ट वाले पकोड़े पसंद है कड़ी में, तो मैंने यहाँ पे थोड़ा लूज़ रखा हुआ है बैटर को। देखिए, अब ये बैटर रेडी है हमारा। अब मैं थोड़ा सा कड़ी पत्ता ऐड कर रही हूँ, जिससे कि इसमें अच्छी सी खुशबू आ जाए। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और उसे प्री हीट कर लेंगे। प्री हीट करने के बाद हम उसमें पकोड़े के बैटर से देखिए छोटे-छोटे पकोड़े बना लेंगे। ऑयल को थोड़ा गर्म रखें। अगर ऑयल गर्म नहीं हुआ तो पकोड़ों में ऑयल ज़्यादा लगेगा और वो ज़्यादा क्रिस्पी भी नहीं लगेंगे आपको। तो देखिए कितने सॉफ्ट वाले पकोड़े बन रहे हैं। हम एक बार में ही डाल लेंगे सारे ये पकोड़े। देखिए, इसे हिलाते रहें जब तक ये ब्राउन ना हो, हल्का ब्राउन कलर आ जाए इसमें जब तक। अब देखिए हमारी कड़ी देखिए गाढ़ी हो चुकी है। गाढ़ा होने के बाद मैंने इसमें सॉल्ट डाला है। मैं कड़ी में सॉल्ट एंड में ही डालती हूँ, पर आप चाहें तो स्टार्टिंग में डाल सकते हैं। देखिए हमारे पकोड़े भी अब ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब ये ट्रांसफ़र करने के बाद पकोड़ों को हम कड़ी में डाल देंगे। देखिए हमारे पकोड़े रेडी हैं। अब मैंने कड़ी का फ्लेम ऑफ कर दिया है और मुझे अब और पकाने की ज़रूरत नहीं है। मेरी कड़ी गर्म है तो इसलिए पकोड़े भी जो है सॉफ्ट हो जाएंगे। देखिए सारे पकोड़े डाल के हम इसे ढक देंगे। अब हमारी कड़ी रेडी है। इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसे ढक के रख देंगे। आप इसे राइस के साथ खा सकते हैं या रोटी के साथ खा सकते हैं, दोनों के साथ ही ये बहुत ही टेस्टी लगेगी। बहुत ही सॉफ्ट पकोड़े बने हैं। आप एक, एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें, आपको ये रेसिपी ज़रूर अच्छी लगेगी। Please like, subscribe and comment. Thank you for watching.